नमस्कार, आदाब, सलाम। Healthy hum की आज की video में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इससे पहले video में हमने Ovulation kit के बारे में बात की थी, लेकिन मैं आपसे आज एक बात जाहिर करना चाहती हूँ। अगर Ovulation kit आप यूज़ कर रहे हैं तो उसका सही तरीका आपको आना चाहिए, यानी कि Ovulation kit को यूज़ करने का बिल्कुल सही तरीका आपको आना चाहिए। वरना क्या होता है, आपके जो टेस्ट है वो नेगेटिव आ सकता है या फिर कुछ भी नहीं आ सकता, जो कि कई बार कई महिलाओं को परेशानी का केंद्र बन जाती है, यानी कि वो परेशान हो जाती है कि ऐसा क्यों हो रहा है। तो उसका मेनली रीज़न या तो ये हो सकता है कि आपकी किट ख़राब हो, या फिर ये हो सकता है कि आपको सही तरीका यूज़ करने का ना आ रहा हो। आज की video में हम आपको Ovulation kit को यूज़ करने का सही तरीका बताएंगे। Ovulation kit जो होती है वो कुछ इस तरीके की स्ट्रिप होती है, जैसे कि आपकी pregnancy test kit होती है, सेम वही किट होती है। तो उसमें आपको अपनी यूरिन की जो है दो बूंद डालनी होती है। इस जगह पर जो ये सिग्ने जहाँ पे सिक दिया गया है वहाँ पर डालनी होती है। धीरे धीरे आपका जो है वो लाइनिंग बननी शुरू हो जाती है। पहले एक लाइन बनती है, अगर आपका ओवुलेशन हो रहा है तो आपकी दूसरी लाइन भी इसके साथ में बन जाएगी। तो यही होता है इसका ओवुलेशन का किट को यूज़ करने का सही तरीका। लेकिन फिर इसके बाद सवाल होता है कि Ovulation kit कब यूज़ करनी चाहिए, यानी कि मॉर्निंग में, इवनिंग में आपको कब यूज़ करनी चाहिए। तो बेटर रिज़ल्ट के लिए मैं आपको यही सलाह दूंगी, अगर आप मॉर्निंग में यूज़ कर रहे हैं तो नेक्स्ट डे भी आपको उसी टाइम पे, जैसे आपने पहले दिन दस बजे यूज़ की तो नेक्स्ट डे भी आपको दस बजे ही यूज़ करनी है, जिससे कि आपका पूरे ट्वेंटी फोर आवर का जो है अंतर रहे और आपकी किट में अगर थोड़ा बहुत भी फ़र्क आता है तो आपको पता चल जाए। यानी कि कई बार ऐसा होता है कि फर्स्ट किट आपने यूज़ की तो उसके अंदर कोई भी नहीं आया, सेकंड किट की तो हल्का आया, जो आपका सेकंड वाला लाइनिंग है वो हल्की आई। तो फिर आप अगर थर्ड यूज़ करेंगे तो आपके ज़्यादा चांसेस होंगे कि आपकी वो जो लाइन है वो डार्क आ जाए। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि आपने फर्स्ट टाइम यूज़ की है, फर्स्ट डे यूज़ की है तो वो बिल्कुल नेगेटिव आए, यानी कि एक ही लाइन आए, और सेकंड डे आप यूज़ करते हैं तो तभी आपकी वो डार्क लाइन बन जाए। इसका मतलब है कि आपका ओवुलेशन का दिन आ गया है और आपको रिलेशन बनाना है। इसके बारे में मैंने पूरी जानकारी अपने पिछली videos में दे दी है, आप उनको चेकआउट करना ना भूलिएगा। अगर आप उनको चेकआउट करते हैं उसके हिसाब से रिलेशन बनाते हैं तो आपकी pregnancy होने की संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। और हम दुआ करेंगे कि जल्दी से जल्दी आपकी pregnancy हो, आप कंसीव करें और आपको हेल्दी बेबी हो। Thank you आज की video के लिए। चैनल को सब्सक्राइब, video को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। Thank you so much.